Hello friends, welcome back. आज के इस EANALYSIS वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं MMTC और सुजलॉन। दोनों ही स्टॉक में आज अपर सर्किट लगा हुआ था, तो उसके पीछे का क्या लॉजिक है, कौन-कौन सा लेवल इंपॉर्टेंट होने वाला है, स्टॉक कहाँ तक जा सकता है, क्योंकि MMTC ने जैसे ही 100 का लेवल क्रॉस किया है, बहुत से लोग अब क्वेरी करके पूछ रहे हैं क्या ये स्टॉक वापस से अपने ऑल टाइम हाई को जाएगा, वापस से 1000 के ऊपर जाएगा क्या। तो चलिए डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं जो क्या ये वाकई जा सकता है, और साथ ही साथ हम लोग बात करेंगे सुजलॉन के क्वार्टरली रिजल्ट के ऊपर भी और सुजलॉन के चार्ट्स के ऊपर भी। तो वीडियो को ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे MMTC के शेयर के ऊपर, स्टॉक भी 20% के अपर सर्किट के साथ क्लोज हुआ है। एक शानदार तेजी इस स्टॉक में देखने को मिला। स्टॉक जो है 100 के लेवल के ऊपर काफी टाइम के बाद सस्टेन किया है। लास्ट वन मंथ की अगर बात करेंगे तो स्टॉक 22.6% के रिटर्न के साथ ट्रेड कर रहा है, और अगर हम लोग लास्ट वन ईयर की बात करेंगे तो स्टॉक ने 204.45% का रिटर्न बना के दिया है, यानी कि स्टॉक ने एक बहुत ही शानदार रिटर्न बना के दिया है। अब अगर MMTC की बात करेंगे तो फंडामेंटली जो है अभी आपको वीक कंपनी है, फंडामेंटली अभी यहाँ पे, अ, फंडामेंटल लेवल पे अच्छा नहीं है। बट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे टेक्निकली, तो टेक्निकली स्टॉक में एक अच्छा तेजी देखने को मिल रहा है। चलिए इसके ऊपर डिटेल में बात करते हैं। लेकिन अगर अभी तक आप लोगों ने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पे आपको डेली निफ्टी, बैंक निफ्टी का लेवल, इसके साथ ही जिस किसी भी चार्ट में एक अच्छा ब्रेकआउट आता है या फिर जहाँ पे भी आपको ब्रेकआउट आ सकता है जिस किसी भी स्टॉक में, या ब्रेकआउट जिनको रिटेस्ट कर रहा है, उन सभी चार्ट्स को हम लोग लगातार शेयर करने की कोशिश करते हैं जिससे कि आपका मैक्सिमम बेनिफिट हो सके। इसके साथ ही इनकेस अगर आप स्टॉक मार्केट टेक्निकल एनालिसिस को सीखना चाहते हैं तो ऑनलाइन और ऑफलाइन क्लास का नेक्स्ट बैच स्टार्ट हो रहा है। थर्ड ऑफ अगस्त से जो है ये बैच आपको स्टार्ट होने वाला है, तो आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही मोड है, आप जिस मोड में भी कंफर्टेबल है उस मोड में ज्वाइन कर सकते हैं। ऑफलाइन क्लास दिल्ली में होगा। और इन केस अगर आप प्रीमियम ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं तो प्रीमियम ग्रुप का सारा डिटेल जो है टेलीग्राम ग्रुप पे दिया हुआ है। यहाँ पे आपको स्विंग TRADING के लिए कॉल्स मिलेगा, कौन से स्टॉक को बाई करना है, कौन से लेवल पे बाई करना है, क्या स्टॉप लॉस रहेगा, क्या टारगेट रहेगा, कहाँ पे पार्शियल प्रॉफिट बुक होगा, कहाँ पे फुल प्रॉफिट बुक होगा, एवरीथिंग इन डिटेल में कवर किया जाएगा। तो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। चलिए बात करते हैं एमएमटीसी के शेयर में। सबसे पहले अगर देखेंगे तो जोरदार तेजी देखने को मिला। इससे पहले भी स्टॉक जो है फरवरी के मंथ में 100 के लेवल के ऊपर जाने का कोशिश किया था, नहीं जा पाया था, बट आज स्टॉक ने यहाँ पे 100 के लेवल के ऊपर गया और यहाँ पे एक शानदार तेजी दिया और स्टॉक ने क्लोजिंग भी 100 के लेवल के ऊपर दिया। अब अगर हम लोग यहाँ पे वीकली बेसिस पे बात करेंगे तो वीकली बेसिस पे क्लियरली आपको दिखेगा स्टॉक काफ़ी टाइम के बाद 100 के लेवल के ऊपर सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है। इस स्टॉक ने अपना ऑल टाइम हाई लगाया था जब स्टॉक का लिस्टिंग हुआ था 2010 में 1310 का। उसके बाद से स्टॉक ने इस लेवल को कभी भी टच नहीं किया है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो क्लियरली जो है एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। स्टॉक जो है आपको ऑलमोस्ट 11 ईयर के बाद इस लेवल को क्रॉस करने की कोशिश कर रहा है। तो इस स्टॉक में एक ज़बरदस्त तेजी देखने को मिल रहा है। स्टॉक अपने प्रीवियस स्विंग हाई को ऑलरेडी क्रॉस कर चुका है, 101.9 को ऑलरेडी क्रॉस कर चुका है। 100 के लेवल के ऊपर अगर मंथली बेसिस पे सस्टेन कर जाता है स्टॉक तो फिर स्टॉक में जो है ऊपर की साइड में हम लोगों को 188, 190 का लेवल, ऊपर की साइड में उसके ऊपर अगर निकलता है तो फिर 500 का भी लेवल देखने को मिल सकता है। लेकिन यहाँ पे अगर देखेंगे तो कंपनी अभी के लिए कंपनी का फंडामेंटल उतना अच्छा नहीं है, कंपनी लॉस मेकिंग है। अब अपने अदर इनकम की वजह से ज़रूर जो है यहाँ पे कुछ प्रॉफिट शो कर रहा है, बट कंपनी का फंडामेंटल बहुत ज़्यादा डिटोरिएटेड है। लेकिन अगर यहाँ पे गवर्नमेंट कुछ करता है तो उसका इफेक्ट देखने को मिल सकता है, लेकिन फंडामेंटल चेंज जब होगा उसके बाद आपको वो पता चलेगा। टेक्निकली स्टॉक अभी अगर देखेंगे तो एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट है और स्टॉक में एक शानदार तेजी ऊपर की साइड में 188, 190 की तरफ, उसके ऊपर अगर निकलता है तो फिर हम लोगों को 500 के लेवल की साइड भी तेजी देखने को मिल सकता है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर बात करते हैं और नेक्स्ट स्टॉक है SUZLON ENERGY। SUZLON ENERGY ने अपना जून क्वार्टर का रिजल्ट पोस्ट कर दिया। क्वार्टर वन फाइनेंशियल ईयर 25 बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट कंपनी ने पोस्ट किया है। 2022 करोड़ का कंपनी ने यहाँ पे सेल्स पोस्ट किया है, जो कि प्रीवियस 12 क्वार्टर में हाईएस्ट सेल्स है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 370 करोड़ का कंपनी ने पोस्ट किया है, जो कि अगेन प्रीवियस 12 क्वार्टर में हाईएस्ट है और लगातार ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है यहाँ पे आपको कंपनी का इंक्रीज हो रहा है। एक हेल्दी ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन जो है कंपनी यहाँ पे मेंटेन किए हुए 18% का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन कंपनी ने मेंटेन किया है। 302 करोड़ का जो है कंपनी ने नेट प्रॉफिट किया है।
जो कि अगर यहाँ पे देखेंगे तो प्रीवियस फाइव क्वार्टर में ये आपको हाईएस्ट है और ईयर और ईयर बेसिस पे ऑलमोस्ट जो है यहाँ पे थ्री टाइम्स है। 101 पोस्ट किया था last year same financial same quarter में लास्ट फाइनेंशियल ईयर, और इस बार 302 करोड़ का जो है यहाँ पे कंपनी ने नेट प्रॉफिट पोस्ट किया है। अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो ऑलरेडी कंपनी ने अपने डेट को मैनेज कर लिया है, जो कि इस स्टॉक के लिए फंडामेंटली सबसे वीक पॉइंट था डेट को रिस्ट्रक्चरिंग करना, जो कि कंपनी ने यहाँ पे ऑलरेडी कर लिया है। रिजर्व्स भी अब कंपनी का पॉजिटिव हो चुका है। फिक्स एसेट 890 करोड़ का है। यहाँ पे अगर एक इंपॉर्टेंट बात देखेंगे, जून के महीने में यानी कि जून के क्वार्टर में शेयर होल्डिंग पैटर्न में एक ज़बरदस्त चेंज हुआ है और यहाँ पे सितंबर 2023 के बाद या फिर इनफैक्ट अगर लास्ट वन ईयर की बात करेंगे तो लास्ट वन ईयर में एफआई ने 14 परसेंट से अपने स्टेक को इंक्रीज किया है। सेम वन ईयर में यहाँ पे डीआई ने तकरीबन जो है आपको 3.4 परसेंट से अपने स्टेक को इंक्रीज किया है और ये सभी आपको जो है स्टॉक बेचा जा रहा है रिटेलर्स के द्वारा। तो रिटेलर्स बेच रहे हैं, एफआईआई और डीआईआई जो है यहाँ पे स्टॉक को परचेज कर रहे हैं। इस स्टॉक में भी एक शानदार तेजी देखने को मिल रहा है, back to back upper circuit देखने को मिल रहा है। स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है। 2010 के लेवल्स को स्टॉक यहाँ पे क्रॉस करता हुआ दिख रहा है, यानी कि एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट 14 ईयर के बाद स्टॉक इस लेवल को क्रॉस कर रहा है। एक ज़बरदस्त तेजी इस स्टॉक में देखने को मिल सकता है। ऑलरेडी काफ़ी पहले से भी इस स्टॉक को हम लोग डिस्कशन करते हुए आ रहे हैं। यहाँ पे इस स्टॉक में आपका नेक्स्ट टारगेट होना चाहिए 100 का। 100 के ऊपर अगर निकलता है तो उसके बाद जो नेक्स्ट टारगेट होगा वो होगा आपका 130 135 का जोन, और उसके बाद स्टॉक 200 के लेवल की साइड भी मूव कर सकता है। तो कंपनी के टेक्निकल्स में भी एक अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है और कंपनी का फंडामेंटल्स भी जो है साइमल्टेनियसली इंप्रूव हो रहा है। कंपनी को नया ऑर्डर इनफ्लो मिल रहा है, गवर्नमेंट का फोकस है ग्रीन एनर्जी पे और विंड टरबाइन का one of the major supplier है। टू मेगावाट थ्री मेगावाट के सीरीज में जो है डोमिनेंट पोजीशन पे है SUZLON ENERGY और एक ज़बरदस्त तेजी इस स्टॉक में देखने को मिल सकता है आने वाले समय में। तो आई होप आप लोगों को सभी पॉइंट जो है बिल्कुल क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।